हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी ठीक होंगे। मैं स्वागत करती हूँ अपने ई लर्निंग प्लेटफॉर्म मुफ्तशिक्षा पर। जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं आप सभी के लिए एक थॉट, यूनिक थॉट्स या Moral stories, Motivation लेकर आती रहती हूँ। वैसे ही मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक और थॉट, नजरिया। नजरिया कहते हैं सफलता की चाबी ही नजरिया है। तो नजरिया हमारे लिए सबसे अहम इम्पोर्टेंट चीज रखता है लाइफ में कि हमारा नजरिया किस तरीके से है। तो आपने पीछे थंबनेल में देख चुके होंगे। वैसे ही मैं आपको एक स्टोरी के माध्यम से बताऊंगी कि नजरिया किस तरीके का होना चाहिए। आप सभी ने सुना होगा हमेशा जंगल का राजा शेर ही होता है। क्या आपने ये कहावत तो सुनी होगी कि जंगल का राजा शेर ही होता है, बट क्यों होता है? क्या आपने कभी ये क्वेश्चन सोचा या समझा कि क्यों होता है जंगल का राजा शेर? अब मेरे पास आपके लिए एक तीन क्वेश्चन है, तो चलिए हम वो तीन क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम अपनी स्टोरी की तरफ चलते हैं और उन तीन क्वेश्चंस को देख लेते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे तेज जानवर कौन दौड़ता है, तो आपका नॉर्मल सा है, ऑब्वियस है कि सभी को पता है कि सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर चीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सबसे अगर सबसे लंबा जानवर, जानवरों में सबसे लंबा जानवर कौन सा होता है? आंसर होगा जिराफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा जानवर कौन सा होता है? तो आप बोलेंगे हाथी। अब सोचने वाली बात यह है कि ना तो शेर तेज दौड़ता है, ना ही वह सबसे लंबा है और ना ही सबसे बड़ा है, लेकिन फिर भी शेर जंगल का राजा शेर ही है। क्यों? क्वेश्चन पुट अप होता है यहाँ पर, क्यों ऐसा क्यों कहा जाता है और ऐसा मानता कौन है? जंगल का राजा शेर ही क्यों होता है? Because सबसे बड़ी बात है नजरिया। नजरिया को इस तरीके का होना चाहिए कि अगर हम अपनी नजरों में कहते हैं ना, अपनी नजरों में अच्छे हैं तो बा, बाकी कोई कुछ भी सोचे हमें फर्क नहीं पड़ना चाहिए, because हमें, हमें पता है कि हम सही हैं, हमें किसी को प्रूफ देने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। अगर हम अपने नजरिए को या हम अपने आप को किसी के सामने प्रेजेंट करने से पहले हमने कोई बात बोली है, हमें उस बात पर पूरा अटल विश्वास है कि ये चीज़ सही होगी या ये चीज़ ऐसी ही थी, तो अगर आपको प्रूफ करना जरूरत पड़ जाए ना कि हमें प्रूफ करने की जरूरत पड़ रही है, तो दैट इज अ पॉइंट कि आपका नजरिया, आपको अपने नजरिए पर शक है। ठीक है, तो वैसे ही मैं आपके लिए एक स्टोरी के माध्यम से बताऊंगी।
इसका मतलब क्या होता है? देखिए, मान लीजिए एक तरफ से शेर आ रहा है और एक तरफ से हाथी। हाथी जबकि शेर से बड़ा है, सब जानवरों में से सबसे बड़ा हाथी होता है, लेकिन हाथी जब भी शेर को देखता है, because सभी को पता है कि शेर किसी को भी देखता है तो वो अपना शिकार बना लेता है, लेकिन जब भी हाथी उसे देखता है तो उसका एक माइंड सेट, एक नजरिया बन जाता है कि अगर मैं इसके सामने आ गया हूँ या इसने मेरे को देख लिया है तो पक्का ये मेरे को शिकार बना लेगा, मैं अब इसका शिकार हूँ। उसका नजरिया ये बन चुका है। और वहीं शेर सामने से आकर देखता है कि ये मेरा खाना है, अब मैं संतुष्ट होकर अपना भोजन खाऊंगा। तो हाथी का क्या नजरिया था कि मुझ में कमी है, ये मेरा शिकार है, उसने पहले से ही हार मान ली, उससे बचने से जगह बचने की जगह अपने आप को हार मान के मनवा लिया कि मैं इसका शिकार हूँ। वहीं शेर ने कुछ और सोचा, क्योंकि शेर कोई हाथी के जितना बड़ा तो नहीं है, लंबा भी नहीं है, तेज भी नहीं भाग सकता इतना, तो चाहता तो वो हाथी बच सकता था, लेकिन उसने एक माइंडसेट, एक नजरिया बना लिया कि मेरे को जब भी शेर, वो कभी भी शेर को देखेगा तो उसका एक माइंडसेट, एक नजरिया बन गया कि हमेशा मैं इसका शिकार ही बनूंगा। तो ये डिपेंड करता है कि हम किस तरीके का नजरिया रखते हैं, क्योंकि सबसे अहम भूमिका निभाता है हमारे अंदर के जो होते हैं ना अंदरूनी शख्सियत, वो अहम भूमिका निभाता है हमारा नजरिया, हम किस तरीके का नजरिया रखते हैं। जैसे कि अगर हम सफल होने से पहले ही हम हार मान चुके होते हैं और हम अपने आप को खराब बताने लग जाते हैं कि हम किसी काबिल ही नहीं है, हम कभी कुछ कर ही नहीं सकते, इसका मतलब ये है कि आप उसी वक्त हार चुके हैं जब आपने अपने ऊपर का ये सोच लिया, एक नजरिया रख लिया कि मैं कभी कुछ कर ही नहीं सकता या सकती। नजरिया। अब मान लीजिए लेडीज लेते, एक औरत को, एक औरत सामने खड़ी है आपके, चाहे वो जेंट्स खड़ा हो चाहे कोई बच्चा खड़ा हो, अब एक लेडीज खड़ी है, अब उस लेडीज को उस एक लड़की के सामने खड़ा कर दिया जाएगा, उसकी बेटी के सामने, तो वो उसमें उसकी उसकी उसे माँ दिखाई देगी। अब उसी लेडीज को अगर उसके घर में कोई और देख रहा है या उसके हस्बैंड देख रहा है तो उसको अपनी वाइफ दिखाई देगी। अब फैमिली में जितने मेंबर हैं उसके जितने भी रिश्ते हैं उस एक लेडीज में उसी रिश्ते को दिखा जाएगा, देखा जाएगा, because नजरिया पर्सन एक ही है लेकिन उसको देखने वाले नजरिए अलग अलग हैं, नजरिए वाले लोग अलग अलग हैं, जिसको जैसा रिश्ता दिया गया है वो वैसे ही उस लेडीज को देख रहा है। तो नजरिया डिपेंड करता है। आजकल के यूथ में आप सभी सुन रहे होंगे जो घटनाएं घटित होती हैं, कभी किसी लड़की के साथ गलत हो जाता है, कभी किसी लड़के के साथ गलत हो जाता है। पेरेंट्स अपने बच्चों को निकालने के लिए, दूर भेजने के लिए डर बैठ गया है कि पता नहीं ये बच्चा आएगा भी वापस या नहीं आएगा। अगर आधे से भी, आधे घंटे भी हम घर जाने के लिए लेट हो जाते हैं तो पेरेंट्स को टेंशन हो जाती है कि हमारा बच्चा कहाँ रुक गया। बिकॉज़ एक यूथ ने एक सर्कल बना दिया है, इतना गलत सर्कल बना दिया है। बिकॉज़ जो यूथ में घटित हो रहा है हर किसी के साथ, लड़की हो चाहे लड़का, खास तौर से गर्ल्स के साथ बहुत ज़्यादा हो रहा है जो अभी चीज़ें, ये गलत चीज़ें होती हैं। अब आप सभी को याद होगा आज से 2014 में, आई थिंक 13 या 14 में निर्भया केस के बारे में आप सभी ने बहुत अच्छे से सुना होगा और उस चीज़ को महसूस भी करा होगा, क्योंकि वो लाइफ की नहीं दुनिया की सबसे बड़ी घटना थी। लेकिन उससे सीखा क्या? क्या उसमें कम बढ़ोतरी हुई या कम बढ़ोतरी हुई, लेकिन कमी नहीं आई। उसके बाद 2014 के बाद से डे टू डे हमें बढ़ोतरी ही मिलती गई, हमें उसमें कोई भी कमी नहीं मिली। क्यों? क्योंकि लोगों का नजरिया नहीं बदला। अगर मान लीजिए आपके घर के बाहर कोई भाई बहन जा रहे हैं और वो बहुत ज़्यादा फ्रैंक है, हद से ज़्यादा फ्रैंक है, तो उसे लोग भाई बहन की नज़रों से तो पॉजिटिव थिंग से तो देखेंगे ही नहीं, पॉजिटिव थॉट से तो देखेंगे ही नहीं, हमेशा नेगेटिव थॉट। अगर लड़का लड़की एक साथ जा रहे हैं तो ये हो ही नहीं सकता कि ये भाई बहन है, क्योंकि ये तो बहुत अच्छे से हंस के खुशी से जा रहे हैं। ऐसा क्या ज़रूरी है? बिकॉज हमने नज़रिया अपना गंदा कर रखा है। जब तक आप नज़रिए पे फोकस नहीं करेंगे तब तक आप सफलता की चाबी तक नहीं पहुंच सकते। हमें काम सफलता के ऊपर नहीं करना, काम हमें अपने नज़रिए पर करना है। जब तक आप नज़रिए पर काम नहीं करेंगे तब तक आपका कुछ भी नहीं हो सकता। अपना नज़रिया बदलेंगे, आपको लाइफ में कुछ बदलने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली डेवलप आपकी लाइफ में होता जाएगा। जब तक हम अपना नज़रिया नहीं बदलते तब तक हमें लाइफ में कुछ भी सक्सेस नहीं मिलती। कहते हैं गलती करने से सीखते हैं, लेकिन एक ही गलती बार बार करने से गलत ही होता। इसीलिए गलती करने से सीखो, क्योंकि जिसने गलतियां नहीं करी उसने कभी कुछ लाइफ में कुछ भी नया सीखने की कोशिश ही नहीं करी। वैसे ही आपको हमेशा ये सोचना चाहिए कि हमारा नजरिया कैसा है। हम हमेशा देखते हैं, हम हमारे घर में बड़े बुजुर्ग जो होते हैं हम उनको बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। वहीं अगर छोटा, जैसे आपके घर में बहुत ज़्यादा सीरियस मैटर चल रहा है, आप सबका सजेशन मांग रहे हैं, लेकिन वहीं आपके घर फैमिली में एक छोटा सा बच्चा खड़ा है, मान लीजिए वो 12-13 साल का है, उसे आज के यूथ में जो चल रहा है उसे थोड़ा सा ज़्यादा पता होगा, बिकॉज वो उस यूथ को मतलब ऑब्जर्व कर रहा है कि इस यूथ में क्या चल रहा है, वो उन लोगों के साथ रह रहा है। हम, हमारा टाइम था <clears throat> जैसे हमारा टाइम था जब हम स्कूल जाते थे तो बहुत ज़्यादा नॉर्मल वे में जाते थे। आजकल गर्ल्स बॉयज़ मतलब लगता ही नहीं है कि वो स्कूल के बच्चे हैं, इतना ज़्यादा डेवलपमेंट हो गया है। तो जो यूथ को के बारे में उनको नॉलेज होगी शायद वो हमें ना पता हो, लेकिन जब वो सीरियस मैटर पे अगर उस बच्चे से राय ली जाए तो वो अच्छी राय देगा, लेकिन उसकी राय ली ही नहीं जाती क्योंकि हम एक माइंडसेट नजरिया बना लिए, छोटा इसे कुछ पता ही नहीं है। हम अपनी सोच एक थोप दी जाती है कि तुम्हें यही चीज करनी है, नहीं, बिकॉज हमें नजरिया हमारा बदला ही नहीं। हम सिर्फ सन जैसे होता है ना, ईयर्स बदलते गए, सालें बदलती गई। 2014 से 15 आ गया, 15 से 16 आ गया, 16 से 17 आ गया, लेकिन हम रहे तो वहीं, हमारा नजरिया ही नहीं बदला। तो हम 2014 में ही रहे, 2024 में कहाँ रहे? डिपेंड है आपके नजरिए पे कि आप नजरिया कैसा रखते हैं। तो आई होप आप इस पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करेंगे। जैसा कि <clears throat> आप सभी ने देखा होगा, आपने एक कहावत भी सुनी होगी, सोच को बदलो तो सितारे बदल जाते हैं, कश्तियों को बदलने की जरूरत नहीं पड़ती, सिर्फ दिशा को बदलो तो किनारे खुद पे खुद बदल जाते हैं। कश्तियों को बदलने की जरूरत नहीं पड़ती है। मान लीजिए एक लेडीज है, वो नाव में घूमने जा रही है, मतलब नाव में बैठ के घूम रही है। अब उसका मन कर रहा है कि मैं सामने नहीं जाऊं, मैं राइट हैंड साइड मुड़ूं, तो क्या वो नाव से उतर के अपके अपने आप तैर के जाएगी? नहीं जाएगी ना, वो नाव में ही बैठ कर जाएगी। तो सिर्फ उसने दिशा बदली, कश्ती तो नहीं बदली, नाव तो नहीं बदली, सवारी तो नहीं बदली। तो हमें क्या बदलना है? हमें अपना नजरिया, दिशा बदलनी है। हमें अपने आप खुद पे खुद डेवलपमेंट होता जाएगा। अगर आपको लाइफ में या दुनिया में कुछ भी डेवलपमेंट में देखना है तो सबसे बड़ी बात है यूथ को अपना नजरिया बदलना पड़ेगा। आज की शिक्षा का क्या ही महत्व है, क्योंकि बच्चों को अच्छी शिक्षा मिल ही नहीं पा रही है, क्योंकि कुछ पेरेंट्स ज़्यादा हाई फाई होते हैं, उसकी कॉस्ट फीस इतनी हाई फाई कर दिया है प्राइवेट स्कूल्स में। सोचते हैं कि प्राइवेट स्कूल में हमारा बच्चा पढ़ेगा तो उसे मतलब हर एक चीज़, एनवायरनमेंट, इंग्लिश, हिंदी, मतलब हर एक चीज़ अच्छी मिलेगी। लेकिन क्या हर एक पेरेंट्स इंग्लिश मीडियम स्कूल में, प्राइवेट स्कूल में पढ़ा पा रहा है? ये अपने आप में एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन बहुत छोटा है लेकिन ये अपने आप में ये क्वेश्चन है। इसीलिए हमने भी एक ये प्लेटफॉर्म बनाया कि जो बच्चे Education सिर्फ और सिर्फ एक फीस के कोचिंग के लिए नहीं ले पा रहे तो वो हमारे प्लेटफॉर्म से सीखें। तो हमने क्या किया, हमने अपना नजरिया बदला। ऐसे ही आपको अपने नजरिए पे काम करने की जरूरत है।
ना कि कश्तियों को बदलने की। कि भाई जैसे होता है ना, आपने सुना भी होगा, जैसी संगत वैसी रंगत। अब आपके ऊपर डिपेंड है कि आप क्या लेते हैं। किसी की संगत अच्छी होती है तो वो रंगत भी अच्छी आ जाती है, लेकिन अगर संगत गलत होती है तो रंगत भी गलत आती है। तो हम पॉजिटिव थी, पॉजिटिव तो पकड़ते नहीं, हम नेगेटिव जरूर पकड़ लेते हैं। बहुत जल्दी हमें आकर्षित करता है ना नेगेटिव। वैसे ही हमें काम करना है अपने नज़रिए पर। जो आजकल यूथ में गलत गलत चीज़ें हो रही हैं, जो हम सब वाकिफ हैं उस चीज़ से, वो क्यों, वो इसीलिए बढ़ रहा है क्योंकि नज़रिया ही लोगों का नहीं बदल पा रहा है। आज भी, आज भी 2024 में रहने के बाद भी कुछ पेरेंट्स या कुछ फैमिलीज आपको मिलेंगी, उनकी सोच यही है, बेशक वो 2024 में दिल्ली में रह रहे हैं, लेकिन उनकी सोच एक यही रह जाएगी कि गर्ल्स को या लेडीज़ को जॉब नहीं करनी है। क्यों? क्यों नहीं करनी है? एक क्वेश्चन खुद के ऊपर पुटअप करके देखिए, क्यों ऐसी सोच है। अपने ऊपर काम कीजिए, दुनिया में नाम अपने आप हो जाएगा। खुद पे काम कीजिए। जैसे कि मैंने आप सभी के लिए एक छोटी सी लाइन भी लिखी है, विलियम जेम्स का कहना था, विलियम जेम्स जो एक रिचेस्ट पर्सन है, उनका कहना था कि हमारी पीढ़ी की सबसे बड़ी खोज ही यही है कि इंसान अगर अपनी नज़रिए पर काम करेगा, अपने नज़रिए को बदल लेगा, तो वो अपनी ज़िंदगी बेहतर बना सकता है। जब तक वो नज़रिए पर काम नहीं करेगा, वो अपनी ज़िंदगी बेहतर नहीं बना सकता। अब आप सोचेंगे नज़रिया क्यों ज़रूरी, नज़रिया इसीलिए ज़रूरी है बिकॉज सारा काम ही नज़रिए का है। आप एक बार सोच के देखिए, क्या एक अच्छा नज़रिया नहीं होता तो क्या एक बड़ा अफसर बन पाता कोई? नहीं। सेल्समैन ले लीजिए, कारीगर, कारीगर ले लीजिए, मजदूर ले लीजिए, किसी को भी ले लीजिए, अगर उसका नज़रिया अच्छा नहीं होगा तो क्या वो अच्छी चीज़ें कर पाएगा? सिर्फ और सिर्फ नज़रिए पर हमें काम करना चाहिए कि हमारा नज़रिया कैसा है। अगर आप नज़रिया अच्छा लगेंगे, देखने लगेंगे, नज़रिया अच्छा रखेंगे, तो आपको किसी में बुराई नज़र ही नहीं आएगी, बिकॉज आप अपने ऊपर काम कर रहे हैं, दूसरों के ऊपर पॉइंट आउट नहीं। और जब तक आप दूसरों के ऊपर पॉइंट आउट करते रहेंगे तब तक आप नज़रिए पर काम नहीं कर सकते। नज़रिए पे काम करना मुश्किल है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। तो आप भी इस चीज़ को समझिए और अपने दोस्तों को भी समझाइए, और जो नहीं समझ रहे हैं वो इस वीडियो से, आई होप आप मेरी इस वीडियो से ज़रूर समझेंगे। एक छोटी सी स्टोरी के माध्यम से मैंने आपको एक बहुत बड़ा थॉट आपके सामने लेकर आई, ताकि आप इस चीज़ पर, आप, मैं या हम सभी जितने भी यूथ के हैं पीपल्स पर्सन, हम सभी इस पर काम करें, ताकि यूथ में अगर हम बदलाव देखना चाहते हैं तो हमें बदलाव कब दिखेगा? जब तक हम खुद के ऊपर काम नहीं करेंगे। तो I hope आप सभी इस पर काम करें और यूथ में बदलाव करें, because नज़रिए को बदल लिया तो हमने खुद पर काम कर लिया, और जब हमने खुद पर काम करना चालू कर देते हैं तो विश्व में हम अपने आप फैल जाते हैं। अब मान लीजिए बहुत भीड़ है, बहुत ट्रैफिक होता है आजकल, आप कहीं ऑफिस में जाते हैं ट्रैफिक की वजह से लेट लेट भी हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होता है। अब वहीं से कोई एम्बुलेंस आ रही है, अब इतना ज़्यादा ट्रैफिक है, लोग ट्रैफिक मतलब निकलने ही नहीं दे रहे उस एम्बुलेंस को। वहीं एक पर्सन आता है, उसने सब ट्रैफिक इधर उधर गाड़ियों करके वो एम्बुलेंस निकाल देता है, उसका तुरंत वीडियो बन जाता है। क्यों? उसका नजरिया अलग था, चाहता तो वो भी खड़ा हो सकता था, लेकिन वो खड़ा नहीं होता, वो उस पर काम करता है कि मैं इस चीज़ को कैसे सुलझा सुलझा सकता हूँ, हटा सकता हूँ, तभी उसकी वीडियो बनती है ना, तभी वो वायरल होता है। तो नज़रिया बदलिए, because जब हम नज़रिया बदल लेते हैं तो लोगों की नज़रों में आने लग जाते हैं कि इसका नज़रिया ही अलग है, लोग हमसे सजेशन भी लेने लग जाते हैं। थोड़ा मुश्किल है, टाइम भी लग सकता है सक्सेस के लिए भी, वैसे भी लोगों में बैठने के लिए भी, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि वो कभी होगा ही नहीं। आज नहीं तो, देखिए मैंने कुछ लाइनें भी लिखी हैं, आज नहीं तो कल होगा, हर मुश्किल का हल होगा, अगर मन में हो विश्वास तो पत्थर में भी जल होगा। बस इसी लाइनों को आपको अपने अंदर उतारना है कि आप किस तरीके से, किस नजरिए से काम करते हैं और कैसा नजरिया अपने लिए रखते हैं। सामने वाले का तो छोड़ दीजिए, पहले अपने ऊपर नजरिया किस प्रकार से रखते हैं, क्योंकि हम सबसे बड़ी बात है कि हम नजरिया जैसा रखेंगे वैसा ही हमें नजर आएगा। जब तक हम सामने सोचेंगे ही नहीं कि सामने मुश्किलें हैं, तब तक हमें नजर कैसे आएंगी, नहीं आएंगी। लेकिन हम एक माइंडसेट बना लेते हैं कि हमें इस मुश्किलों से निकलना है, तो हमने एक पॉजिटिव नजरिया रखा है। मुश्किलें तो अभी भी हैं, लेकिन देखने का नजरिया खत्म हो जाता है उस तरीके का। तो I hope आपको ये स्टोरी समझ आई हो और आप इस स्टोरी के माध्यम से इंजॉय भी करा होगा और आप ये थॉट ज़रूर समझेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड सर्कल के साथ शेयर भी करेंगे। तो I hope आप सभी इस स्टोरी को, इस प्लेटफॉर्म को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए, because ये प्लेटफॉर्म आपको Free of cost हर एक चीज़ सिखा रहा है। Muft Shiksha Education से रिलेटेड, सब्जेक्ट से रिलेटेड, एडिशनल चीज़ें से रिलेटेड हर एक चीज़ धीरे धीरे अपने ग्रो में लेकर आ रहा है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ पहुंच पहुंच सके। जो बच्चे अशिक्षित रह जाते हैं सिर्फ और सिर्फ फाइनेंशियल कंडीशन के तहत, उनसे वो जूझे नहीं, उसी का ध्यान रखते हुए हम सभी को एक क्रांतिकारी एक पहल होती है कि छोटी सी पहल आप सभी के लिए कि हर एक बच्चे के पास शिक्षित या शिक्षित होना चाहिए।
तो आई होप आप सभी इस चीज़ का ध्यान रखते हुए इस प्लेटफॉर्म को भी आगे बढ़ाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करेंगे। ऐसी ही स्टोरी जानने के लिए बने रहिए हमारे Muft Shiksha प्लेटफॉर्म पर। Thank you so much.